Welcome to zero Se Genius Tak। जैसा कि आपको मालूम है कि भारत में पुनः जनगणना होने वाले हैं और आप ये भी अनुमान लगा सकते हैं कि यहाँ से प्रश्न आपके एग्जाम में निश्चित रूप से पूछे जाएंगे। इसलिए हम इस वीडियो quiz टेस्ट में भारत की जनगणना से संबंधित शुरू से लेकर अब तक के 20 इंपॉर्टेंट सवालों को आपसे पूछेंगे। इसलिए आप इस वीडियो quiz टेस्ट को ध्यान से खेलिए क्योंकि प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो चलिए शुरू करते हैं। और ये बोनस सवाल आपके लिए है, जनगणना 2021 का विषय थीम क्या है? आपको जवाब सोचने के लिए मिलेंगे 5 सेकंड का समय। ज़्यादा समय चाहिए तो आप वीडियो को रोक सकते हैं। तो आंसर सोचने के लिए समय शुरू होते हैं अब। आपके एग्जाम कोई भी हो, वीडियो को अंत तक जरूर देखिए। सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, जन भागीदारी से जन कल्याण। क्वेश्चन नंबर पहला है, भारत में पहली बार जनगणना कब शुरू हुई थी? भारत में पहली बार जनगणना कब हुई थी? सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, 1872 ईस्वी में। और किसके शासनकाल में? तो लॉर्ड मेयो के शासनकाल में। क्वेश्चन नंबर 2, भारत में कब से नियमित जनगणना की शुरुआत हुई? सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, 1881 ईस्वी में। और किसके शासनकाल में? तो लॉर्ड रिपन के शासनकाल में। क्वेश्चन नंबर 3, जनगणना का महाविभाजक साल किसे कहते हैं? सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, 1921 ईस्वी को। क्वेश्चन नंबर 4, जनगणना की अवधि क्या है? सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, हर 10 साल बाद। क्वेश्चन नंबर 5, जनगणना का लघु विभाजक साल किसे मानते हैं? सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, 1951 ईस्वी को। क्वेश्चन नंबर 6, पहली बार जाति आधारित जनगणना कब हुई?
सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए 1931 ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर सेवन, विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है? सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए 11 जुलाई को। क्वेश्चन नंबर एट, स्वतंत्र भारत की पहली जनगणना कब हुई थी? सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर नाइन, वर्ष 2021 की जनगणना देश की डैश और स्वतंत्र भारत की डैश जनगणना है। एक बार फिर से प्रश्न को सुन लीजिए क्योंकि प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है। वर्ष 2021 की जनगणना देश की डैश और स्वतंत्र भारत की डैश जनगणना होगी। सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, वर्ष 2021 की जनगणना देश की सोलहवीं और स्वतंत्र भारत की आठवीं जनगणना होगी। क्वेश्चन नंबर टेन, किस आधार पर जनगणना का दायित्व केंद्र सरकार को दिया गया है? सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, अनुच्छेद 246 के अंतर्गत। और आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करे हैं तो आप अपने फ़ोन के इंटरफेस के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए, क्योंकि ये चैनल आपके सिलेबस पे वर्क करता है। धन्यवाद। आगे सवाल है, 2021 की जनगणना कितने भाषाओं में कराने जाने की संभावना है? सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी सोलह। क्वेश्चन नंबर बारह, भारत के महापंजीयक और जनगणना आयुक्त कौन हैं? वीवीआई प्रश्न।
सही आंसर है option number A doctor Vivek Joshi. Question number तेरह, भारत में जन्म लेने वाले एक अरबवें शिशु कन्या का नाम क्या रखा गया? सही आंसर होगा option number D Aastha. Question number चौदह, जनसंख्या की दृष्टि से विश्व के बड़े देशों में भारत का कौन सा स्थान है? सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी द्वितीय और पहला चाइना है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, 2011 की जनगणना के अनुसार 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की जनसंख्या कितनी थी? 121.05 करोड़। राइट आंसर होगा option number D. Question number सोलह, भारत में प्रतिवर्ष किस देश की जनसंख्या के बराबर वृद्धि हो रही है, जिससे भारत अक्सर क्रिकेट मैच हार जाया करते हैं? सही आंसर होगा option number A Australia. Question number सत्रह, 2011 की जनगणना स्वतंत्र भारत की कौन सी जनगणना थी? क्वेश्चन अच्छे हैं। 2011 की जनगणना स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद की कौन सी जनगणना है? सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी सातवीं। क्वेश्चन नंबर अठारह, जनसंख्या की दृष्टि से भारत के तीन सबसे बड़े राज्यों का सही क्रम क्या है? सवाल अच्छे हैं, इंपॉर्टेंट है, ऐसा सवाल आपके एग्जाम में आते हैं और आएंगे। राइट आंसर होगा option number A Uttar Pradesh, Maharashtra और बिहार। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, जनसंख्या की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश कौन है?
सही आंसर होगा option number A Delhi. Question number 20, जनसंख्या की दृष्टि से भारत का सबसे छोटा केंद्र शासित प्रदेश कौन है जिसकी राजधानी कावारती है? हिंट्स, सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी लक्षद्वीप। आपके लिए एक नया सवाल है, भारत में सबसे मंद जनसंख्या वृद्धि दर वाला राज्य कौन है? आप लोग पढ़े लिखे हो तो कमेंट बॉक्स में जाइए, वहां पे लिखिए क्यू फॉर यू और इसके राइट आंसर। आप चाहे तो आई बटन पे क्लिक करके और भी वीडियोज को देख सकते हैं। तो मिलता हूँ फिर नेक्स्ट वीडियो में। शाम वाले वीडियो बिल्कुल देखिए, रात वाले वीडियो जो आठ बज के पैंतालीस मिनट पे अपलोड होता है उस वीडियो के साथ रेगुलर ज़रूर रहिए, क्योंकि उस वीडियो में मिसलेनियस प्रश्न होते हैं, बिल्कुल एग्जाम क्वेश्चन पेपर जैसा, तो उसे आप कंटिन्यू रखिए। मिलता हूँ फिर शाम में, अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत।